Hello dear students, welcome back to Organized Knowledge Channel और आज की जो वीडियो उसमें डिस्कस करेंगे Assessment Worksheet No.9, 4 Class 9th विशे सामाजिक विज्ञान है और ये वक्षीट आपके लिए 17th of November 2021 के लिए शिडियूल की गई है आज की जो वक्षीट स्टूरेंट्स उसमें में हम 10 questions जो है MCQs questions को discuss करेंगे So इस वक्षीट को आप as a quiz भी ले सकते हो जैसे कि आपको बता है आपके exam, midterm exam जो है वो आपके होने वाले हैं तो ये वक्षीट आपके लिए बहुत ही ज़्यादा beneficial रहेंगी तो इनको आप as a quiz करेंगे तो आपकी practice हो जाएगी सो वक्षी शुकरने से पहले प्ली चैनल को subscribe कर दीचे बेल आइकन को press कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियो की notification वो समय से मिल जाएं सो देखें आज की वक्षीट में क्या दिया गया है प्रैशन एक है उत्पादन की पहली आवशकता है तो उत्पादन की पहली आवशकता क्या है श्रम दिया गया है ख भूमी ग भौतिक पूंजी और घ दिया गया है मानव पूंजी तो उत्पादन की पहली आवशकता क्या होगी भूमी जो है उत्पादन की पहली आवशकता है ठीक है जब तक भूमी नहीं होगी तो उत्पादन हम कहाँ पे करेंगे तो इसलिए भूमी जो है वो पहली आवशकता हो जाएगी प्रेशने 2 है भूमी नापने की मानकिकाई क्या है मीटर, नाली, मुठी या हेक्टेर तो भूमिन आपने की मान की काई होगी हैक्टेर इसका right answer हो जाएगा clear तो साथ-साथ आप इसके answer जो है वो लिखते रहे टिके चेक करते रहे next देखे प्रश्न तीन है ओजार, machine, भवन किस के उधारन है ओजार, machine, भवन जो है ये किस के उधारन रहेंगे option कर दिया गया है मानव पूंजी के ख स्थाई पूंजी के ग अ स्थाई पूंजी के और ग है इन में से कोई नहीं तो 1000 machine भवन किसके उधारण है ये उधारण है देखे स्थाई पूंजी के ठीक है यानि ये स्थाई पूंजी है एक बार investment करने के बाद सालो साल चलती रहती है बार बार बदलने के आवशक्ता नहीं होती इसलिए ये स्थाई पूंजी के उधारन रहेंगे प्रैशने चार है पालंपूर में मुखे क्रिया कौन सी है तो पालंपूर में मुखे क्रिया कौन सी है तो गर जो है आपका इसका right answer हो जाएगा नेक्स देखिए प्रैशन पांच है इन में से कौन एक स्थाई पूंजी है आपको बताना है कौन स्थाई पूंजी है मुद्रा मुद्रा स्थाई पूंजी नहीं है कच्चा माल भी नहीं है यंत्र जो है आपका इसका right answer हो जाएगा गर जो है right answer रहेगा यंत्र वो एक स्थाई पूंजी है क्लियर है मुखे क्रिया कौन सी थी खेती रहेगी नेक्स देखिए प्रैशन च्छे आपको दिया गया है पालंपुर गाउ में बरसात के मौसम में लोग कौन सी फसल उगाती है कह गेहू और चावल खह जवार और बाजरा गह मक्का गह गेहू एवं चना तो पालंपुर गाउ में बरसात के मौसम में लोग कौन सी फसल उगाती है बरसात के मौसम में जो फसल उगाई जाती है वो जवार और बाजरा जो है वो उगाई जाती है ठीक है गेहूं जो फसल है वो रभी की फसल है ठीक है तो देखे ख जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा next है question number 7 एक साल में किसी भूमी पर एक से ज़्यादा फसल उगाने की विधी को क्या कहा जाता है गव ऑप्शन बहुविद फसल परनाली खर आस्ट्रिय फसल परनाली गव एकल फसल परनाली और गव है उपरोक्त सभी तो एक साल में किसी भूमी पर एक से ज़्यादा फसल उगाने की विधी को बहुविद फसल परनाली कहते हैं गव जो है इसका राइट आसर हो जाएगा ठीके बहुविद फसल परनाली नेक्स देखिए प्रेशन आठ जो दिया गया है भारत में हरित क्रांती का उदे किस सन में हुआ तो भारत में हरित क्रांती का उदे उन्नी सो पचास उन्नी सो साथ उन्नी सो सत्तर और उन्नी सो अ में तो कब हुआ भारत में भारित क्रांती का उदे भारत में हरित क्रांती का उदे जो है वो हुआ था 1960 के दसक में ठीके तो ख जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा नेक्स देखिए प्रशन 9 है पालंपूर से निकटतम कस्बे का नाम क्या है क शापूर है ख गोविंदपूर है ग दुरगापूर है या ग राय गंज है तो निकटतम कस्बे का नाम क्या है पालंपूर से निकटतम कस्बे का नाम है शापूर क जो है इसका राइट आंसर देखे प्रश्न 10 है HYB糖स का विस्तारित नाम क्या है HYV糖स का विस्तारित नाम लुक्तोरे ये नहीं होगा इसलेक죠 ये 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 जोहे इसका आंसर हो जाएगा इसका राइट आंसर रहेगा एसमें ये थी आपकी आज मुम स्स्वाइट कैस्टोरी को एस सब्सक्राइब कर दीजिए so thanks for watching मिलते हैं next वीडियो में next worksheet के साथ take care bye bye